क्वेश्चन है, दो ट्रेन जिनमें से एक की लंबाई 210 मीटर और दूसरी की 250 मीटर है तथा 130 किलोमीटर प्रति घंटा और 110 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से समानांतर पटरियों में चल रही हैं। यदि वे विपरीत दिशा में चल रही हैं तो उनके द्वारा एक दूसरे को पूरी तरह से पार करने में कितना समय लगेगा? कुल लंबाई या कुल दूरी निकालेंगे, टोटल डिस्टेंस हो जाएगी 210 प्लस 250, तो टोटल डिस्टेंस आ जाएगी 460 मीटर। सापेक्षिक चाल रिलेटिव स्पीड निकाल लेंगे, क्योंकि दोनों रेलगाड़ियां विपरीत दिशा में गतिमान हैं तो दोनों की चाल आपस में जुड़ जाएगी। 130 प्लस 110, ये हो जाएगा 240 किलोमीटर प्रति घंटा। क्योंकि दूरी लंबाई मीटर में है तो इसको भी मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लेंगे। 240 में गुणा कर देंगे पाँच बटे अठारह का, सापेक्षिक चाल हो जाएगी दो सौ बटे तीन मीटर पर सेकंड। समय निकालना है, समय बराबर हो जाएगा total distance upon relative speed. Total distance है 460 बटे रिलेटिव स्पीड सापेक्षिक चाल है 200 बटे तीन, ये हो जाएगा 460 गुणा तीन बटे दो सौ, जीरो से जीरो कट जाएगा, दो का भाग दे देंगे छियालीस में तेईस दस, ये हो जाएगा छः दशमलव नौ सेकेंड। तो दोनों ट्रेन एक दूसरे को 6.9 सेकेंड में पूरी तरह पार कर जाएंगी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा।